अस्सलाम वालेकुम एस्पायरेंट्स। एस्पायरेंट्स, हमारा आज का लेक्चर है सिंपल एंड Compound Interest. यहाँ पे हम इजी क्वेश्चंस देखने वाले हैं Simple Interest से, क्योंकि Simple Interest को मुश्किल ज़्यादा बनाया नहीं जा सकता। एक उनका एक सिंपल फार्मूला है और उसके थ्रू सारे क्वेश्चंस हल होते हैं। बकाया Compound Interest जब भी आता है तो ज़रा मुश्किल आता है, क्योंकि ये दिया ही इस मकसद से जाता है कि जी स्टूडेंट्स ना कर पाएँ, ठीक है। तो यहाँ पे हम Compound Interest को ज़रा डिटेल में करेंगे और डिफ़िकल्ट क्वेश्चन के साथ करेंगे। CSS और PMS में भी ये क्वेश्चंस आते रहे हैं। FPSC और PPSC के जनरल रिक्रूटमेंट की बात करें तो एमसीक्यूज़ में ज़्यादा से ज़्यादा आपके सिंपल आता है इंटरेस्ट और कंपाउंड नहीं आता, क्योंकि Compound Interest निकालने में Time ज़्यादा लगता है और वो क्वेश्चन हमें एक मिनट में एक करना होता है। चलें आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले Simple Interest का देखते हैं। Simple Interest का हमारे पास फार्मूला है कि जी simple interest is equal to P R T upon hundred. ये आपका फार्मूला है, जिसमें यहाँ पे प्रिंसिपल अमाउंट है, रेट ऑफ इंटरेस्ट है, Time पीरियड है और अपान में हंड्रेड ये कांस्टेंट है और यहाँ पे Simple Interest. इसके अलावा एक और फार्मूला है जी कि जी amount is equal to simple interest plus आपका प्रिंसिपल अमाउंट। तो यहाँ पे प्रिंसिपल अमाउंट वो है जब आप जो है बैंक वगैरह में पैसे रखवाते हैं तो इनिशियल जो आपकी अमाउंट होती है वो प्रिंसिपल अमाउंट होती है। जो बैंक आपको उसके ऊपर सूद देता है, प्रॉफिट देता है, Simple Interest देता है, तो उसको हम एस आई लिखते हैं यहाँ पे, यानी Simple Interest. दोनों को अगर प्लस करके बात करें तो अमाउंट की बात होती है कि जब आप प्रिंसिपल अमाउंट एक बैंक को देंगे टेन परसेंट के हिसाब से, पाँच परसेंट के हिसाब से, जितना भी इंटरेस्ट दे वो तीन चार साल बाद में जब आपको वो रिटर्न करेगी तो इन दोनों अमाउंट्स को प्लस करके जो आपका अमाउंट देगी उसको हम सिंपल अमाउंट कहते हैं, यानी ए। तो अब देखते हैं प्रॉब्लम्स। सबसे पहले हमारे पास ये प्रॉब्लम है जिसमें यहाँ पे हमें आपके पास जो है ना प्रिंसिपल दिया हुआ है, प्रिंसिपल अमाउंट फाइव हंड्रेड रुपीज़ है, रेट ऑफ इंटरेस्ट हमें दिया हुआ है five percent, time period four years. यही जो है आपने Simple Interest के फार्मूले में तीनों चीज़ें रखी यहाँ पे और आपका Simple Interest आ गया हंड्रेड, तो आपका आंसर ये आ गया। तो इतने इजी क्वेश्चंस होते हैं आपके Simple Interest के। अब आगे बढ़ते हैं, एक और क्वेश्चन देखते हैं Simple Interest का। यहाँ पे देखें आपके पास प्रिंसिपल अमाउंट दी गई है, रेट ऑफ इंटरेस्ट दिया गया है, Time पीरियड दिया गया है, तीनों आपने पुट किए, Simple Interest आ गया। आगे बढ़ते हैं, थोड़ा सा डिफिकल्ट देखते हैं। देखें आप देखें दो चीज़ें पूछ रहे हैं। आप कह रहे हैं कि जी Time भी मालूम करें और अमाउंट भी मालूम करें। इस दफ़ा उसने प्रिंसिपल अमाउंट दे दिया आपको, Simple Interest दे दिया और रेट ऑफ इंटरेस्ट दे दिया। तो S I is equal to P R T upon hundred है हमारे पास। यहाँ पे हमने हमें एस आई मिला हुआ है और Time मालूम करना है, तो Time के लिए हम जब इक्वेशन आगे पीछे करेंगे तो Time की इक्वेशन ये बनेगी। यहाँ पे हमने सारे वेरिएबल पुट किए, यहाँ पे Time Time आपका आ गया ढाई साल, ठीक है। तो एक थी एक चीज़ तो आपको मिल गई यहाँ पे जो है Time. अब दूसरी चीज़ हमने फाइंड करनी है अमाउंट।
अमाउंट का फार्मूला मैंने आपको बताया था जी कि amount is equal to principal amount plus सब Simple Interest. यहाँ पे प्रिंसिपल अमाउंट और Simple Interest इसने खुद ही दिए हुए थे, दोनों को यहाँ पे हमने जब प्लस किया तो हमारे पास अमाउंट आ गई और यही आंसर है। अच्छा अच्छा, अब जी बढ़ते हैं आगे कि इस तरह के क्वेश्चन आते हैं कि जी अगर आप अमाउंट एक रखते हैं उसको आपने थ्री टाइम्स बनाना है तो बताएं जी कितना Time लगेगा। अगर दस परसेंट आपको पर एनुअल पर एनम के हिसाब से इंटरेस्ट मिलता रहे तो आपकी अमाउंट कब जाके थ्री टाइम्स होगी, फोर टाइम्स होगी। इस तरह से क्वेश्चंस आते हैं। ये क्वेश्चन भी आप जो है जहन में बिठा लें क्योंकि इस तरह के क्वेश्चन भी बड़े कॉमन है। यहाँ पे ज़्यादा से ज़्यादा आपको टाइम्स चेंज कर देगा, three times, four times, fifth, five times, और यहाँ पे पर एनम के हिसाब से चेंज कर देगा, बाकी क्वेश्चन यही रहेगा। तो ये देखें किस तरह होगा। यहाँ पे हम सपोज करते हैं जी कि प्रिंसिपल अमाउंट एक्स है, क्योंकि इसने अमाउंट बताई नहीं है कि हम इनिशियल अमाउंट कितनी लगा रहे हैं। फिर ये कह रहा है कि जो अमाउंट, अमाउंट हम लगाते हैं एंड पे जब हम हम अमाउंट निकलवाएंगे तो वो अमाउंट होगी थ्री टाइम्स, यानी जब एंड पे हमने अमाउंट निकलवाई तो वो थी थ्री एक्स। ठीक है, अब Simple Interest का हमारे पास फार्मूला था, सॉरी अमाउंट का जो हमारे पास फार्मूला था जिसमें था amount is equal to simple interest plus principal. उस फार्मूले में हमने आपके पास प्रिंसिपल अमाउंट भी रख दी और अमाउंट भी रख दी। हमारे पास अमाउंट जो थी वो थ्री एक्स थी और यहाँ पे जो प्रिंसिपल है वो प्रिंसिपल हमारा एक्स सपोज किया हमने तो वो था। इस इक्वेशन की मदद से हमारे पास Simple Interest आ गया टू एक्स। अब आपका वही फार्मूला यूज होगा, simple interest is equal P T R upon hundred. ठीक है, आपका Simple Interest आपने खुद निकाला है टू एक्स, फिर Time आपने मालूम करना है, प्रिंसिपल अमाउंट आपने सपोज किया है एक्स और यहाँ पे टेन आपको पर एनम के हिसाब से दिया हुआ है, यहाँ पे वो हमने रख दिया और हंड्रेड हमारा कांस्टेंट आ गया। जब ये सारी चीज़ें आपने पुट कर दी यहाँ पे तो आपका आंसर आ जाएगा जो है यहाँ पे ट्वेंटी ईयर्स। तो आपने हर दफ़ा जब यहाँ से थ्री नहीं फोर टाइम्स आ गया और सपोज करें यहाँ पे पाँच परसेंट आ गया तो क्या चेंज आएगा कि यहाँ पे फोर एक्स हो जाएगा और यहाँ पे फोर एक्स माइनस एक्स करेंगे तो थ्री एक्स आ जाएगा। तो यहाँ पे Simple Interest के फार्मूले में थ्री एक्स पुट करेंगे और यहाँ पे जो Time था, Time हमने पाँच अभी लिया है तो फाइव करेंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा। अब मूव करते हैं Compound Interest पे। Simple Interest वाले हमने देख लिए थे क्वेश्चन। अब Compound Interest का फार्मूला आपके पास सिर्फ एक ही है जो है अमाउंट का फार्मूला। हमारे पास अमाउंट बनती है जब हम principal amount bracket one plus rate of interest upon hundred whole power N. यहाँ पे कुछ लोग एन लिखते हैं या कुछ जो है बुक्स यहाँ पे टी लिखती हैं। तो टी या N number of times represent कर रहा है जो रेट ऑफ इंटरेस्ट आपको ओवर the Time calculate होगा। तो यहाँ पे मैं आपको पुट करके दिखाऊंगा सारी चीज़ें। अच्छा, यहाँ पे हम सिंपल क्वेश्चन नहीं कर रहे। सिंपल क्वेश्चन किस तरह से होंगे कि आपको जी Time पीरियड बताया जाएगा, आपको रेट ऑफ इंटरेस्ट बताया जाएगा, आपको प्रिंसिपल अमाउंट बताई जाएगी, आपने सिर्फ अमाउंट निकालनी होगी, या इन ती-, चार वेरिएबल में से एक वेरिएबल मिसिंग होगा कोई भी, आपका अमाउंट आ जाएगी। ठीक है, तो ये हो गए सिंपल क्वेश्चंस। पर यहाँ पे मैं आपको ये बता रहा हूँ कि Compound Interest के क्वेश्चन सिंपल नहीं आते। अच्छा, इनको मुश्किल बनाने के लिए एक ही ट्रिक है। वो क्या करते हैं कि जी कंपाउंडिंग हाफ एनुअली कर देते हैं। यहाँ पे देखें क्वेश्चंस हमारे पास, देखें क्वेश्चन कह रहा है कि जी Compound Interest हमें फाइंड करना है, 5000 हमारी प्रिंसिपल अमाउंट है, 10% पर एनम के हिसाब से यानी एनुअली हमारा रेट ऑफ इंटरेस्ट है। पर यहाँ पे मसला ये है कि कंपाउंडिंग सेमी एनुअली हो रही है, सेमी एनुअली यानी 6 मंथ्स में। ये बड़ा मसला है। अगर यहाँ पे एनुअली होती तो आप समझें कि आपका सिंपल क्वेश्चन होना था, सारी चीज़ें आपने पुट करनी थी और आपका आंसर आ जाता। पर आपने नोट किया कि यहाँ पे पर एनम है, यहाँ पे सेमी एनुअली है, तो आपको डिफरेंस नजर आया। जब भी आपको पता है कि दो अलग-अलग स्टैंडर्ड दिए होते हैं तो हमने स्टैंडर्ड कॉमन करना होता है। यहाँ पे या तो दोनों को सेमी एनुअली लेके आए या दोनों को एनुअली लेके आए। तो यहाँ पे हम देखें किस तरह करते हैं। यहाँ पे हमें Time पीरियड बताया हुआ है 11/2, ये देखें, ठीक है। अब यहाँ पे सारी चीज़ें देखें, प्रिंसिपल अमाउंट हमारा सेम रहा, इसके साथ हमने कुछ नहीं किया। Compound Interest जो हमारा 10% मिला हुआ था उसको हमने हाफ कर दिया, क्योंकि हमारा हमने सॉल्व करना है सेमी एनुअली के हिसाब से, ठीक है। इसको हमने एनुअल को कन्वर्ट कर दिया सेमी एनुअल में, तो हमने मल्टीप्लाई कर दिया, और सॉरी डिवाइड कर दिया 2 पे, तो 10 को डिवाइड कर दिया 2 पे, तो यानी 5% हमारा रेट ऑफ इंटरेस्ट आ गया। अब यहाँ पे जो Time दिया हुआ था, ये Time दिया हुआ है हमारे पास एनुअली के हिसाब से। अब इसको भी जब हम सेमी, सेमी एनुअली करेंगे तो सेमी एनुअली में Time हमारा डबल हो जाएगा, ठीक है। तो 11/2 मल्टीप्लाई बाय 2, तो यहाँ पे 2 2 से कट जाएगा, यानी 11 ईयर्स आप, आपका Time आ गया। अब आप सेम फार्मूले में पुट करेंगे सारी चीज़ें और आपका आंसर आ जाएगा। यहाँ पे हमने सारी चीज़ें एज it is put की, एन की जगह हमने 11 रख दिया, आर की जगह 5 रख दिया हमने 5%, और प्रिंसिपल अमाउंट उसने खुद गिवन की थी और हमारे पास अमाउंट आ गई है ये। फिर Compound Interest, वही हमारे पास अमाउंट का फार्मूला जी, amount is equal to compound interest plus principal amount. तो सेम हमारे पास वो फार्मूला आ गया, क्योंकि ये क्या पूछ रहे हैं, हमें फाइंड करना है Compound Interest. हमारे पास ये अमाउंट आ गई थी, हमने अमाउंट को इस फार्मूले में डाल के हमने Compound Interest यहाँ पे आंसर निकालना है। तो Compound Interest हमारे पास आ गया 3550 रुपये।
अच्छा, अब मैं आपको रिपीट करवाता हूँ कि हमने किया क्या। हमने सबसे पहले क्वेश्चन में देखा कि यहाँ पे पर एनम के हिसाब से था, यहाँ पे सेमी एनुअली था। हम एग्जामिनर की ट्रिक समझ गए और हमने पर एनम को कन्वर्ट करना है, अ, सिक्स मंथ्स के हिसाब से, यानी हम इसको डिवाइड कर देंगे टू पे। अब यहाँ पे हमने जब सिक्स मंथ से कन्वर्ट किया है तो ये जो इसने Time पीरियड बताया था ये बताया था पर एनम के हिसाब से, यानी इसका मतलब है कि हम इलेवन अपॉन टू यानी जो Time पीरियड है उसको मल्टीप्लाई करेंगे टू से। तो डबल कर दिया हमने Time और हाफ कर दिया हमने रेट ऑफ इंटरेस्ट, सारी चीज़ें फार्मूले में पुट की और हमारा आंसर आ गया। बस हर दफ़ा यही रिपीट होगा। यहाँ पे चार हम क्वेश्चन देखेंगे, चारों में आपको यही जो है कहानी समझ आएगी। यहाँ पे देखें कंपाउंडिंग सेमी एनुअली और आपका रेट ऑफ इंटरेस्ट जो है वो पर एनम। सेम आपने दोबारा यही चीज़ करनी है। प्रिंसिपल अमाउंट के साथ आपने कुछ नहीं करना। वन ईयर की बात हो रही है यहाँ पे, तो हमने Time पीरियड को जो है डबल करना था। यहाँ पे वन ईयर है तो हमने टू ईयर कर दिया। फिर हमारे पास जो रेट ऑफ इंटरेस्ट था उसको हाफ करना है। इसको हम ये फ्रैक्शन होल फॉर्म में लिखा हुआ है, इसको कैसे लिखेंगे, seven to the fourteen plus one यानी fifteen upon two. Fifteen upon two को हमने हाफ किया यानी वन अपॉन टू से मल्टीप्लाई करवाया तो ये आ गया फिफ्टीन अपॉन फोर। अब जस्ट हमने यही करना है कि जी यही आपने सारे फार्मूले में पुट करने, पुट करने हैं। देखें, अ, फिफ्टीन अपॉन फोर हमने निकाला है जी रेट ऑफ इंटरेस्ट आपका जी। यहाँ पे Time पीरियड यानी एन नंबर आपका टू आ गया जो हमने यहाँ पे टू इयर्स किया है, और बाकी प्रिंसिपल अमाउंट सेम है। यही चीज़ें हमने फार्मूले में पुट की हैं। यहाँ पे एन को हमने टू पुट किया है, रेट ऑफ इंटरेस्ट हमारा फिफ्टीन बाय फोर आ गया और प्रिंसिपल अमाउंट हमारी यही वाली आ गई। जब हमने सॉल्व किया तो अमाउंट हमारे पास आ गई, पर उसने पूछा क्या है, उसने पूछा है जी अमाउंट भी बताएं और यहाँ पे Compound Interest भी बताएं, दोनों चीज़ें पूछी। तो यहाँ पे अमाउंट तो खुद से निकल आई, एक तो ये हमारा क-, हो गया आधा क्वेश्चन। अब Compound Interest निकालने के लिए हमने वही फार्मूला यूज़ किया, A minus B, amount minus principal amount. तो यहाँ पे हमारे पास Compound Interest आ गया नाइन सेवेंटी एट। तो दोनों चीज़ें हमें मिल गई हैं, हमारा क्वेश्चन सोल्व हो गया है। देखें दोबारा सेम पर एनम दिया हुआ है और फिर जो है आपकी कंपाउंडिंग हाफ ईयर दी हुई है, सेम सेमी एनुअली लिखा हुआ है या हाफ ईयर लिखा हुआ है, एक ही बात है, या सिक्स मंथ्स लिखा हुआ है तब भी सेम बात है। तो अब आपने क्या करना है, रेट ऑफ इंटरेस्ट को हाफ करना है यानी फो-, फोर परसेंट हो गया यहाँ पे, और जो Time दिया हुआ है उसको आपने डबल करना है। तो ये फाइव अपॉन टू Time हो गया, हमने इसको डबल किया यानी फाइव हो गया। तो फाइव ईयर्स हमारा Time हो गया आपका और फोर हमारी परसेंट जो है रेट ऑफ इंटरेस्ट हो गया। प्रिंसिपल अमाउंट सेम है, हम वही फार्मूले में रखेंगे और हमारा आंसर आ जाएगा।
ये देखें रेट ऑफ इंटरेस्ट हमारे पास फोर आ गया, Time जो है हमारे पास थ्री आ गया। अच्छा, यहाँ पे हमने गलत कैलकुलेट किया था, यहाँ पे देखें two one the two plus one यानी थ्री अपॉन टू हमारा Time इसने गिवन किया है, तो इसको हमने डबल करना है तो उसे मल्टीप्लाई करना है, टू टू से कट जाएगा तो थ्री आपका Time आ गया। तो यहाँ पे आपका थ्री Time आ गया, फोर रेट ऑफ इंटरेस्ट आ गया, और इस तरह से आपका जो है इस इक्वेशन में पुट कर देंगे और सही आ जाएगा आंसर। सेवन एट ज़ीरो फोर हमारे कंपाउंडिंग Compound Interest निकल आया, हमने उसी फार्मूले में यूज़।